नमस्कार, R U tv एक बार फिर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता है। विष का बदला अमृत देकर, धर्म का कार्य कर, जरूरतमंदों की सेवा कर, संग्रामे वैपरीत्यम का एक उदाहरण पेश करते आ रहे हैं आनंद मार्ग के अनुयायी। पाप शक्ति के विरुद्ध संग्राम का संकल्प लेकर पूरे विश्व भर में मनाया गया Niilakantha Divas. जी हाँ, बारह फरवरी आनंद मार्ग के लिए एक ऐतिहासिक दिन। इसी दिन सन उन्नीस सौ तिहत्तर में आनंद मार्ग के संस्थापक Shrii Shrii Anandamurti Ji को पटना के Bankipur Jail में दवा के नाम पर जहर दिया गया था। हालांकि बाबा Shrii Shrii Anandamurti Ji को आतताइयों द्वारा इतना प्रताड़ित करने पर भी उनका और उनके मिशन का बाल भी बांका नहीं हो पाया, पर फिर भी विष के प्रयोग से उनका शरीर दुर्बल हो गया था। इस साजिश के पीछे जिन लोगों का हाथ था, उसका न्यायिक जांच करने के लिए बाबा ने लिखित रूप में मांग की राष्ट्रपति, बिहार के राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर, फिर भी उसकी कोई सुनवाई नहीं की गई और उन्हें तथा उनके अनुयायियों को और भी प्रताड़ित किया गया। तब परिस्थिति के दबाव में उन्हें पांच साल चार महीने और एक दिन का उपवास रखना पड़ा, जिसमें उन्होंने ठोस अन्न ग्रहण करना बंद कर दिया। जिस प्रकार आज से सात हजार वर्ष पूर्व भगवान सदाशिव ने भी मानवता के कल्याण के लिए विष का पान किया था और उसके प्रभाव से उनका कंठ नीला हो गया था और उन्हें नीलकंठ की उपमा दी जाती है, उसी प्रकार Shrii Shrii Anandamurti Ji ने भी विष ग्रहण करके मानवता के कल्याणार्थ अपने आप को कष्ट दिया। इसीलिए उनके अनुयायी भी उन्हें नीलकंठ के नाम से संबोधित करते हैं। इस दिवस को मनाने के लिए बाबा ने अपने अनुयायियों को निर्देश दिए कि उन्होंने विष दिया, उसके बदले हम अमृत देंगे, यानी कि विष का बदला अमृत देकर, ना कि विष देकर या उपवास करके। इसीलिए इस दिन सभी आनंद मार्गी अपने आसपास के जरूरतमंदों को अच्छे भोजन देकर या उनके जरूरत की चीजों को देकर महत सेवा का कार्य करते हैं। पाप के विरुद्ध संग्राम के संकल्प के साथ हर वर्ष ये दिवस पूरे विश्व भर में मनाया जाता है। धन्यवाद।